हेलो दोस्तों नमस्कार, मैं महेश स्वागत करता हूं आपका अपने परिवार Aim With Us में। तो चलिए आज का सेशन हम लोग स्टार्ट करते हैं। ये क्वेश्चन देख सकते हैं आप लोग, SSC CPO 2024 में पूछा गया है और बहुत ही शानदार लेवल का क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में आने वाले दिनों में पूछा जा सकता है। तो चलिए हम लोग सेशन स्टार्ट करते हैं। देखिए क्या लिखा गया है क्वेश्चन, लिखा गया है in a triangle ABC, ABC एक ट्रेंगल है, P is a point on A B, A B पर कोई बिंदु हमारा क्या दे दिया गया है, P दिया गया है। आगे लिखा गया है देखिए P B ratio A P, देखिए P B ratio A P बराबर आपको कितना दे दिया गया है, थ्री रेशियो फोर दे दिया गया है। और आगे बोला गया है देखिए पी क्यू पैरेलल है किसके, ए सी के, और यदि A R and Q S, A R and Q S perpendicular है किस पे भैया, तो ये परपेंडिकुलर है आपका पी सी पे, और क्यू एस बराबर कितना दे दिया गया है, नाइन सेंटीमीटर। तो what is the length of, हमसे ए आर की लेंथ हमसे पूछा गया है। तो सबसे पहले मैं बेसिक कंसेप्ट जो है आपको मैं बता देता हूं, जिससे अगर आप लोग इस सवाल को सॉल्व करेंगे तो आप, आप लोग कंफ्यूजन में मत पड़ें। तो सबसे पहले आप लोग समझिए, जैसे मान लीजिए ये रेखा हमारी हो जाएगी, ए बी एक रेखा है और ये सी डी हमारी रेखा है, तो ये रेखा वो वाली नहीं है ना जो आप समझ रहे हैं, ठीक। और ए बी और सी डी एक दूसरे के क्या हैं, पैरेलल हैं, यानी समांतर हैं। तो उम्मीद करता हूं आप लोग समझ गए होंगे। अब देखिए अगर यहाँ पे मान लीजिए अगर अल्फा एंगल बनता है तो ये वाला एंगल भी क्या बनेगा हमारा, अल्फा बनेगा। कैसे, तो अल्टरनेट एंगल है। अगर ये वाला सोचिए, अगर ये वाला अगर बीटा एंगल बनता है तो ये वाला भी आपका क्या बनेगा, बीटा एंगल बनेगा। तो बस ये छोटा सा बेसिक कंसेप्ट है, इसी के बेस पे ये क्वेश्चन है। उसके बाद से देखिए हम लोग इस सवाल को कैसे सॉल्व करेंगे। तो चलिए हम लोग फिगर सबसे पहले क्या करते हैं, ड्रॉ करते हैं, फिर हम लोग सवाल को सॉल्व करते हैं। जैसे ये मान लीजिए ये आपका क्या हो जाएगा, ये फिगर हो जाएगा। फिगर को थोड़ा लाक कर देता हूँ जिससे कि आप लोग अच्छे से समझिएगा। अब कलम चेंज कर देते हैं। देखिए ये हमारा ट्रायंगल हो जाएगा, तो इसका नाम दे देते हैं, मान लीजिए यहाँ पे बी है और यहाँ पे आपका ए है, और इधर आप लोग इसको क्या ले सकते हैं, इसको सी ले सकते हैं। अब बोला गया है देखिए ए बी पर, ए बी पर एक पॉइंट हमारा क्या है, पी है, तो यहाँ पे एक पॉइंट पी है और पी क्यू जो है ए सी के समांतर है, तो जाहिर बात है यहाँ से एक लाइन इस तरह गई होगी, ये समझ जाइए, ये आपका क्या हो जाएगा, पी क्यू हो जाएगा। पी क्यू, पी क्यू किसके समांतर है, ए सी के। मतलब आप लोग सोचिए ये वाली लाइन पी क्यू और ए सी एक दूसरे के क्या है, समांतर हैं। उसके बाद से क्वेश्चन में बोला गया है क्या बोला गया है, कहाँ चला गया है, लिखा गया है P Q and A C समांतर है यदि A R and Q S P C पर लंब है। तो यहाँ से आप लोग ऐसे समझिए, यहाँ से एक लाइन ड्रॉ हो रही है, कहाँ पे जा रही है, ये यहाँ सी पे चली जा रही है, यहाँ पे सी चला जाएगा। और यहाँ से ए आर देखिए, यहाँ से एक हम लोग लाइन ड्रॉ करेंगे तो ये कहाँ पे लंब हो जाएगा, ये देखिए यहाँ पे ये लंब है, ये हमारा क्या हो जाएगा, आर पॉइंट हो जाएगा। अभी मैं बना दूंगा, आप लोग टेंशन मत लीजिए। जैसे यहाँ से इसको अगर ड्रॉ कर देंगे तो इधर भी हमारा क्या बन जाएगा, देखिए ये लंब हो रहा है, तो ये दोनों पॉइंट हमें क्या दे दिया गया है, ये क्यू दे दिया गया है। तो कलम मैं चेंज कर देता हूँ, आप लोग देखिए ये आर दिया गया है और यहाँ पे क्या दिया गया है, काला ले लेते हैं, और ये यस दे दिया गया है। अब देखिए अब आपको क्या करना है, तो देखिए सीधे सीधे आप लोग रेशियो लिखिए। पी बी कितना दे दिया है आपका, थ्री दे दिया गया है, और ए पी चार दे दिया गया है, ये ए पी चार है। तो देखिए ये टोटल लेंथ हमारी कितनी हो जाएगी, अगर ये टोटल लेंथ आप लोग लेंगे तो कितना आ जाएगा, सात आ जाएगा। कैसे आ जाएगा, तो थेल्स थियरम आप लोग पढ़े होंगे। तो उसी प्रकार देखिए जब ये देखिए जैसे आप लोग, चलिए मैं समझा ही देता हूँ। जैसे मान लीजिए ए बी सी डी आपका एक ट्रायंगल हो जाए, मान लीजिए यहाँ पे ए है, यहाँ पे ये आपका बी है और ये आपका सी है, और इसी के समांतर एक लाइन मान लीजिए डी खींच दिया जाए और ई खींच दिया जाए, तो ये दोनों अगर लाइन आपस में समांतर हैं, अगर आप लोग देखिए, अगर मान लीजिए कल को यहाँ पे मान लीजिए दो रेशियो दे दे, ये तीन दे दे, अगर जो लेंथ देखिए अगर ए डी और B D two ratio three में है तो टोटल ये लेंथ हमारी कितनी हो जाएगी, पाँच हो जाएगी। उसी प्रकार ये वाला भी टोटल कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। और ये वाला डी ई कितना होता है, थ्री, तो ये वाला कितना होता है, पाँच होता है। तो थोड़ा सा ओवरव्यू मैं आपको बता दिया हूँ, तो इसकी ज़रूरत नहीं है। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग ये समझ गए होंगे। अब देखिए अगर ये थ्री यूनिट है तो ये टोटल लेंथ हमारी एसी की कितनी हो जाएगी, अगर आप लोग एसी लेंगे तो ये सेवन हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि इतना आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब देखिए अब आप लोग ट्रायंगल किस पे फोकस करेंगे, तो देखिए A R C, A R C, तो यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ, आप लोग अच्छे से समझिएगा। जैसे अगर हम लोग ट्रायंगल लेंगे तो ए ले लिए, सॉरी वन मिनट, अब आप लोगों को क्या फोकस करना है, देखिए यहाँ पे ए है, उसके बाद से आर सी सिमिलर होगा, किसके ट्रायंगल के सिमिलर होगा, तो क्यू एस पी के। अभी मैं आपको समझा दूंगा, तो बस आप लोग अच्छे से समझते रहिए। यहाँ पे क्यू हो जाएगा, वन मिनट बन नहीं रहा है, थोड़ा सा बस समस्या हो रही है, कोई बात नहीं है, हम लोग कर लेंगे। बस आप लोगों को समझाने में उम्मीद करता हूँ कि समझ में आ ही रहा होगा, कोई बात नहीं है। देखिए अब आप लोग देखिए यहाँ पे आर है, देखिए आर पे यहाँ पे 90 डिग्री है। अगर इधर इस साइड देखिए, अगर उधर ये वाला पोर्शन देखिए, अगर इधर 90 डिग्री बन रहा है तो जाहिर बात है इधर भी 90 डिग्री बनेगा। यहाँ पर 90 डिग्री बन रहा है तो इधर भी क्या हो जाएगा, ये भी नब्बे नब्बे डिग्री हो जाएगा। देखिए ये जो पी क्यू है ए सी के समांतर है और ये पी सी क्या है, एक तिर्यक लाइन है, तो यहाँ पे ये 90 तो ये भी 90 क्या हो जाएगा, अल्टरनेट एंगल से बन रहा है, 90 डिग्री बन रहा है ना, तो ये 90 ये 90। अब आप लोगों को ध्यान में क्या रखना है, ये वाला एंगल देखिए, अगर इस वाले एंगल को अगर आप लोग अल्फा लेते हैं, समझ रहे हैं, तो ये वाला एंगल क्या हो जाएगा, देखिए सी पे ये भी क्या हो जाएगा, अल्फा हो जाएगा। कैसे, तो अभी मैं बता चुका हूँ, अल्टरनेट एंगल है, देख रहे हैं। अब देखिए किसी भी ट्रायंगल में अगर दो एंगल कॉमन हो गए हैं, तीसरा एंगल भी क्या हो जाएगा, अगर आप लोग इसको थीटा लेते हैं तो ये वाला एंगल भी क्या हो जाएगा, थीटा हो जाएगा। उम्मीद करता हूं कि ये समझ में अच्छे से आप लोगों को आ गया होगा। तो इसीलिए यहाँ पे ट्रायंगल कौन कौन सा सिमिलर हो जाएगा, तो देखिए ए आर सी सिमिलर है किसके, तो क्यू एस पी के सिमिलर हो जाएगा, क्यू एस पी के सिमिलर हो जाएगा ना। तो अब यहाँ से आप लोग देखिए जो लेंथ हमारी ए आर की होगी, देखिए इसको लिखने की ज़रूरत नहीं है लेकिन मैं लिख देता हूँ, जो लेंथ ए आर की होगी वही हमारी क्या हो जाएगी, यहाँ से क्यू एस की हो जाएगी। यही किसके इक्वल हो जाएगा, देखिए आर सी और बटा में क्या आ जाएगा हमारा, एस पी आ जाएगा, और यही बराबर किसके आ जाएगा, तो यहाँ पे देखिए ए सी और बटा में हमारा क्या आ जाएगा, पी क्यू आ जाएगा। अब उम्मीद करता हूँ कि इतना आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब देखिए ए आर हमें ज्ञात करना है, तो यहाँ पे हम लोग क्या लिख लेंगे, ए आर बटा में क्यू एस का मान कितना दे दिया गया है, नाइन दे दिया गया है। देखिए ये आर सी तो हमें क्वेश्चन में दिया नहीं, तो इसको लेने से कोई मतलब नहीं है, हम लोग इन दोनों को लेके क्वेश्चन को क्या कर देंगे, सॉल्व कर देंगे। अब देखिए ए सी का मान कितना दे दिया गया है, देखिए टोटल ए सी आपका कितना आ गया है भैया, तो ये सेवन आ गया है, और बटा में पी क्यू, पी क्यू का मान कितना दे दिया गया है, थ्री दे दिया गया है। यहाँ पे देखिए यहाँ पे कितना है तीन, और तीन से नौ को काटेंगे तीन, और जैसे यहाँ से तिर्यक गुणा करेंगे तो ए आर, ए आर बराबर कितना आ जाएगा, तीन सत्ते इक्कीस सेंटीमीटर। तो इस सवाल का राइट आंसर कितना आ जाएगा, इक्कीस सेंटीमीटर, यानी ऑप्शन नंबर डी इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा। तो उम्मीद कर रहा हूँ कि ये क्वेश्चन आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो चलिए आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए आपको ये सेशन कैसा लगा। तब तक के लिए नमस्कार।